Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग माय लॉस्ट डॉलर चैप्टर 12 को पढ़ने वाले हैं। ये है एक स्टोरी जो राइटर ने खुद लिखा है और राइटर का एक फ्रेंड है जिसको उसने वन डॉलर कभी उधार दिया था। वन डॉलर उसको दिया था किसी काम से, लेकिन उसको वो पैसा नहीं मिल रहा वापस। ठीक है, इसके लिए वो काफ़ी परेशान है। वो वन डॉलर अपना वापस भी चाहता है और अपने फ्रेंड को डायरेक्टली बोलना भी नहीं चाहता है। इनडायरेक्टली वो कोशिश करता है, लेकिन देखते हैं हम लोग क्या होता है, उसको अपना वन डॉलर वापस मिलता है या नहीं। हम लोग भी अपने लाइफ में बहुत बार अपने दोस्तों को, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को पैसे देते हैं, लोग पैसे लेते हैं और हमें वापस करना वो लोग भूल जाते हैं, या फिर बहुत लोग जानबूझ करके भी वापस नहीं करते हैं। बहुत लोगों का मजबूरी भी रहता है, ऐसा बोल नहीं सकते। लेकिन जेन्युइनली अगर कहा जाए, अगर आप किसी से उधार लेते हो तो मेरा सलाह है आपको और मेरा रिक्वेस्ट भी है आपको कि आप ज़रूर उसका पैसा वापस कर दो, क्योंकि आपके मुसीबत के समय में आपका फ्रेंड आपको हेल्प किया है पैसे उधार दे करके, तो आप भी उसको काम हो जाने के बाद आप उसको ज़रूरत का पैसा जो है वो वापस कर दो। तभी आपस में जो रिश्ता है वो अच्छा बना रहेगा और फ्यूचर में भी अगर आपको कभी ज़रूरत पड़ेगा तो वो फ्रेंड आपको हेल्प कर पाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं इस ये स्टोरी को। Let us read about a man and his dilemma about a borrowed dollar. तो एक इंसान के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं और उसका जो दुविधा है, वो जो बोरो हुआ है उसके पास से डॉलर, वन डॉलर, उसके बारे में, उसके बारे में ही हम लोग पढ़ने वाले हैं इस स्टोरी में। My friend Todd owes me a dollar. He has owed it to me for 12 months and I fear there is little prospect of his ever returning it. मेरा फ्रेंड टोड जो है मेरे से एक डॉलर उधार लिया है और उसको मुझे वापस करना है, बारह महीने हो चुके हैं और मुझे डर है, पॉसिबल चांसेस है कि वो पैसा शायद मुझे एवर रिटर्न होगा, मतलब कभी मुझे वो पैसा शायद ही रिटर्न हो पाएगा। ठीक है, ऐसा राइटर कह रहा है। उसको ऐसा अंदर से डर लग रहा है कि मुझे मेरा वन डॉलर जो है वो, वो वापस नहीं आएगा। I can realise whenever I meet him, <clears throat> I can realise whenever I meet him that he has forgotten that he owes me a dollar. जब भी मैं उससे मिलता हूँ तो मुझे ऐसा रियलाइज़ होता है, मुझे ऐसा लगता है अंदर से कि जो मेरा दोस्त है टॉड, वो भूल चुका है कि उसको मुझे एक डॉलर वापस करने हैं। He meets me in the same frank friendly way as always. वो मुझे पूरा फ्रैंक वे में, जैसा हम लोग फ्रेंडली नेचर के थे, हमेशा फ्रेंडली बिहेवियर हमारे साथ रहा है, आपस में जैसा बिहेवियर रहा है वैसे ही वो मिलता है मुझसे। हम लोगों के बीच में कुछ भी ऐसा नहीं है और वो मुझसे वैसे ही मिलता है जैसे पहले मिलता था।
तो इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि वो उसको ध्यान में नहीं है कि उसको मुझे लौटाना है एक dollar. My dollar has clean gone out of his mind. मेरा जो वन डॉलर जो ये है करेंसी पैसा है, जो मनी है मेरा वन डॉलर, वो शायद उसके माइंड से निकल चुका है। I see that I shall never get it back. और मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा दिख रहा है फ्यूचर कि मुझे वो जो मेरा मनी है वो वापस नहीं मिलेगा। On the other hand I know that I shall remember all my life that Todd owes me a dollar. लेकिन दूसरे तरफ ये है कि I know that I shall remember, मुझे पता है कि मुझे ये याद रहेगा हमेशा कि टॉड ने मुझे मुझसे एक डॉलर लिया है, उसको टॉड को मुझे टॉड को मुझे वापस करना था एक डॉलर। मतलब टॉड मुझे एक डॉलर दे देने का है, टॉड के पास मेरा एक डॉलर पड़ा हुआ है, उसने मुझसे लिया है, तो टॉड को रिटर्न करना है मुझे। तो ये मुझे हमेशा याद रहेगा कि टॉड के पास मेरा पैसा रह गया one dollar. It will make no difference I trust to our friendship. हाँ, मुझे विश्वास है कि ये हमारे फ्रेंडशिप पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है इसके वजह से, but I shall never be able to forget it. लेकिन ये बात भी पक्का है कि मैं इस चीज़ को कभी भुला नहीं पाऊँगा। I don't know how it is with other people, मुझे नहीं पता लोगों के साथ कैसा होता है, कैसा लोग फील करते हैं। But if any man borrows a dollar from me, लेकिन अगर मुझसे कोई इंसान अगर एक डॉलर बोरो करता है, I carry the re recollection of it to the grave, मैं मरते दम तक उस चीज़ को याद रखूँगा। लोग कैसा बिहेव करेंगे, लोगों को कैसा लगता है उसको बारे में मुझे नहीं पता है, राइटर ऐसा कह रहा है। लेकिन मेरे से अगर कोई एक डॉलर उधार लेता है तो वो उधारी जो है वो मुझे जीवन भर तक मरते दम तक याद रहेगा। ठीक है, तो मतलब <clears throat> जो राइटर हैं उनका ऐसा मानना है, उनको मतलब बहुत मतलब वो भुला नहीं पाते कि उससे कोई उधार लिया और उसको पैसा वापस नहीं दिया है। ठीक है, let me relate what happened. तो चलो आप लोगों को मैं बताता हूँ क्या हुआ था। Todd borrowed his dollar last year on eighth April just as he was about to leave for Bermuda. तो टॉड जो है लास्ट ईयर एट्थ अप्रैल को जब बरमूडा के लिए निकल रहा था तब वो मुझसे एक डॉलर लिया था। He needed a dollar in change to pay his taxi. तो टैक्सी का जो भाड़ा है वो पे करने के टाइम पे उसने मुझसे एक डॉलर लिया था। And I lent it to him, और मैंने उसे उधार दिया था। It happened quite simply and naturally, I hardly realised it till it was all over. और ये बहुत सिंपली नेचुरल तरीके से हुआ था, नॉर्मली हुआ था और मुझे इस चीज़ का कुछ ध्यान भी नहीं था। ही मेरेली सेड, उसने बड़े आराम से कहा था कि let me have a dollar, Will you? And I said certainly, is a dollar enough? तो उसने मुझे बड़े ही कूल वे में आराम से मुझे बोला कि एक डॉलर है तुम्हारे पास, क्या तुम दे सकते हो? तो मैंने भी कहा मैंने भी कहा कि हाँ एक डॉलर काफ़ी है ना, ले लो, ठीक है। I believe in fact I know, मुझे विश्वास है और इनफैक्ट मुझे पता भी है that when Todd took that dollar, Todd ने जब मुझसे एक डॉलर लिया था उस time, he mean to pay for it, मुझे ऐसा लगा था कि वो मुझे वापस पे कर देगा। He sent me a note from Hamilton Bermuda, उसने मुझे एक चिट्ठी भी भेजा था हैमिल्टन बरमुडा में रहते हुए। I thought when I opened it opened it the dollar would be in it, तो मुझे ऐसा लगा कि जब मैं चिट्ठी खोलूँगा तो शायद मुझे वन डॉलर रुपया भी उसमें मिल जाए। बट इट वॉजेंट, लेकिन उसमें पैसा नहीं था। <clears throat> He merely said that temperature was up to nearly hundred, उसमें वो टेम्परेचर का बात बताया था कि टेम्परेचर सौ डिग्री के आसपास हो चुका है। The figure confused me for a moment, और ये फिगर जो है मुझे कंफ्यूज किया था उस समय में। Todd came back within three weeks, तीन सप्ताह के अंदर में टॉड जो है वो वापस आता है। I met him at the train, मैंने उससे ट्रेन में मुलाकात की, not because of the dollar but because I really esteem him. तो मैं उसको उसको ट्रेन में मिला जब वो वापस आया तीन वीक में, थ्री वीक्स में जब वो बरमूडा से वापस आता है तो ट्रेन में मैंने उससे जाकर मिला, इसलिए नहीं कि मुझे उससे डॉलर लेना था, इसलिए मैं वहाँ उससे मिलने गया क्योंकि मैं उसका सम्मान करता था, एस्टीम हिम मीन्स मैं उसका रेस्पेक्ट करता था। I felt it would be nice for him to see someone waiting for him on the platform after being away for three weeks. मुझे ऐसा लगा कि टॉड जो है वो तीन सप्ताह के बाद वापस आ रहा है तो मैं उससे मिलने जाऊंगा तो पक्का उसे अच्छा लगेगा, ये सोच करके कि मेरा भी कोई है जो मेरे आने पे मेरा वेट कर रहा है। I felt I felt it would be nice for him, उसको अच्छा लगेगा, to see someone waiting for him, कि कोई तो मेरा इंतज़ार कर रहा है प्लेटफॉर्म पे क्योंकि तीन सप्ताह बाद मैं वापस आ रहा हूँ। It took me some time to realise that he had completely forgotten the dollar. मुझे कुछ समय लगा ये रियलाइज़ करने के लिए कि मेरा जो दोस्त है टॉड वो कम्प्लीटली वन डॉलर जो है वो लिया हुआ जो उधारी था वो भूल चुका है। I see Todd practically every day at my club, मैं क्लब में एवरी डे टॉड को देख रहा था, ठीक है, मगर मुझे कुछ समय लगा ये रियलाइज़ करने में कि टॉड जो है उधारी का पैसा जो है पूरा भूल चुका है। I asked him one day what his trip cost him, मैंने उससे एक दिन पूछ लिया कि तुम्हारा जो ट्रिप हुआ था बरमूडा का उसमें कितना खर्चा आया था। And he said that he kept no accounts, और उसने बोल दिया कि अरे मैं कोई उधार ये सब का मतलब पैसा खर्चा वर्चा का हिसाब किताब उतना नहीं करता हूँ, जो जिन मैं जी में आता है मैं खर्च करता हूँ, इंजॉय करता हूँ, ऐसा ही कहा होगा उसने। A little later I asked him if he felt settled down after his trip.
फिर मैंने उससे ये भी पूछा बाद में कि क्या तुम्हारा सब कुछ हो गया है, कंप्लीट हो गया है, ट्रिप से आने के बाद सारा काम वाम हो गया है? And he said that he had practically forgotten about it. और उसने कहा कि अरे प्रैक्टिकली मुझे कुछ भी याद नहीं है, उतना ध्यान नहीं है, क्या करना है नहीं करना है, छोड़ो जाने दो। So I knew it was all over. और मुझे समझ में आ गया, मतलब राइटर कह रहे हैं कि मुझे समझ में आ गया कि सब ख़त्म हो गया है, उसको कुछ डॉलर फॉलर के बारे में कुछ याद नहीं है, वो खूब इंजॉय करके आया है वहाँ से, घूम घाम के आया, उसको कुछ भी कोई पड़ी नहीं है उसको कि कुछ याद रखूँ मैं, कुछ हिसाब किताब रखने का उसको ठिकाना नहीं है, इंजॉय करने का है वो उसको बस और कुछ नहीं। तो इसको समझ में आ गया कि डॉलर वॉलर गया भाड़ में, मुझे वापस नहीं मिलने वाला है। In all this I bear Todd no grudge. फिर भी मैं टॉड के साथ कोई गुस्सा नहीं रखा अंदर से। ग्रज का मतलब होता है गुस्सा रखना अंदर से, तो मैंने उसके साथ कोई गुस्सा वाला ऐसा फीलिंग नहीं रखा। I have simply added him to the list of men who owe me a dollar and who have forgotten it. लेकिन मैंने उसको उस लिस्ट में डाल दिया जिस लिस्ट में और भी लोग थे जो लोग मुझसे एक डॉलर उधार लिए थे और भूल गए थे। तो वो राइटर ऐसा इंसान है जो लिस्ट भी बना करके रखा है कि कौन कौन मेरे से उधारी लिया है एक डॉलर और हमको वापस नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन लिख के तो रखा है लेकिन ये तगादा नहीं करता है। अरे भाई तगादा करो, जैसे पुराने फिल्मों में दिखाता है मुंशी जी जाते हैं तगादा करने के लिए, पैसा वापस करो नहीं तो घर खाली करो, ये वो दिस दैट। लेकिन अभी देखो इसको टेंशन भी है कि मुझे वन डॉलर वापस भी चाहिए, सबका नाम भी लिख के रखा है लेकिन किसी को बोलेगा नहीं, बड़ा गजब है। तो चलो देखते हैं आगे क्या होता है। There are quite a few of them now and I only wish that I could forget. तो अभी कुछ है उनमें से लोग, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं भी भूल जाऊँ, मैं भूल पाऊँ। But meantime a thought, but meantime a thought, a rather painful thought has begun to come into my mind at intervals. कुछ इंटरवल के दौरान मेरे अंदर में, मतलब बीच बीच में ऐसा एक बहुत ही दर्दनाक एक ख्याल आता है, पेनफुल थॉट आता है मेरे माइंड में। क्या आता है? It is this, if Todd owes me a dollar and has forgotten it, it is possible indeed, it is theoretically probable that there must be men to whom I owe a dollar which I have forgotten. ठीक है, टोड ने मेरे से एक डॉलर लिया है और भूल गया है, ये तो पॉसिबल है, ठीक है, लेकिन ये भी पॉसिबल है, थ्योरेटिकली ये पॉसिबल है, प्रोबेबल है कि मैंने भी किसी से पैसा लिया है, वन डॉलर लिया हूँ और हो सकता है मैं भी भूल गया हूँ, है ना। ऐसे भी बहुत लोग होंगे जिनसे मैंने, मैंने भी एक डॉलर लिया है और भूल गया है। जिस तरह से टॉड मेरे से एक डॉलर लेकर के भूल के भूल गया है, उस तरह से मैं भी तो शायद किसी से एक डॉलर लिया हूँ और भूल गया हूँ।
There may be a list of them, हो सकता है ऐसे लिस्ट होंगे, ऐसे लोग होंगे जिनसे मैं लिया हूँ। The more I think of it the less I like it, जितना भी मैं इन लोगों के, ऐसे लोगों के बारे में सोच रहा हूँ उतना ज़्यादा <clears throat> मैं इस चीज़ को डिसलाइक कर रहा हूँ। लेस आई लाइक इट, मुझे ये चीज़ बहुत ख़राब लग रहा है। Because I am quite sure that if I had once forgotten a dollar, अगर मैं श्योर हूँ कि अगर मैं एक डॉलर को भूल जा रहा हूँ, किसी से उधार लेकर के, डॉलर उधार लेकर के भूल जा रहा हूँ, I should never pay it, मैं उसको फिर कभी नहीं देने वाला। On this side of the grave, मरने तक तो मैं उसको कभी नहीं देने वाला हूँ अगर मैं भूल गया हूँ तो, है ना। क्योंकि लोग भूल जाते हैं तो फिर भूल ही जाते हैं, उसको याद थोड़ी आता है। तो वही सोच करके राइटर को ख़राब लग रहा कि अगर मैं भी किसी से पैसा लिया हुआ हूँ और मैं उसको नहीं वापस कर रहा हूँ, भूल गया हूँ, तो शायद मुझे मरते दम तक याद भी नहीं आएगा ये चीज़। तो ये सोचकर उसको बुरा लग रहा है। If there are such men I want them to speak out. अरे भाई अगर कोई ऐसे लोग भी हैं जिनसे मैं उधारी लिया हूँ और भूल गया हूँ, तो भाई मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ, सीधा बात है। राइटर डायरेक्टली बोल दिया, राइटर थोड़ा सा ऑनेस्ट टाइप का है, थोड़ा सा खुले दिल वाला है ऐसा, तो वो ऐसा बोल रहा है, लिख रहा है यहाँ पे कि if there are such man, अगर ऐसे लोग हैं जिन जिनका मैं उधारी लिया हूँ, जिनसे मैं उधारी लिया हूँ डॉलर वॉलर, तो वो लोग मेरे से आकर के बात कर लो direct, I want to speak, मैं भी उनसे बात करना चाहता हूँ। नॉट ऑल एट वंस, सब सब एक साथ मत आ जाना, बट इन रीजनेबल नंबर, मतलब थोड़े थोड़े नंबर करके एक एक दो दो आदमी करके आओ। And as far as possible may be in alpha alphabetical order. ले अब इसका पैंतरा सुन लो, और ऐसे करके धीरे धीरे आओ, <laughs> अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आओ, ठीक है। ये सब चीज़ पॉसिबल है, होता है क्या? अभी मेरा पैसा कि, मुझे किसी से पैसा लेना है वापस, तो अब मैं देखूंगा क्या अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मेरा नाम कब आ रहा है, और मुझे मुझे जब जाना रहेगा मैं जाऊंगा मांगने के लिए पैसा। अभी ये बोल रहा है कि ठीक है मेरे पास आओ एक एक करके पैसा मांगने के लिए, लेकिन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आओ। And I will immediately write their names down on paper, और मैं उन लोगों का इमीडिएटली पेपर में नाम लिख लूँगा। But if any man ever lent me a dollar to pay for taxi when I was starting for Bermuda, I want to pay it. अब देखो कैसा बात ये बोल दिया राइटर कि ऐसा अगर कोई आदमी है जिसने मुझे बरमूडा जाते के टाइम टैक्सी का भाड़ा दिया है, उधारी उधारी में एक डॉलर दिया है, तो उस इंसान को मैं पहले पे करना चाहता हूँ, I want to pay pay ठीक है। मतलब राइटर के दिल और दिमाग में कितना दर्द है उस चीज़ का कि टॉड को उसने पैसा दिया है, बरमूडा जाने के टाइम पे टैक्सी का भाड़ा दिया है, तो वो चीज़ अभी छलक रहा है उसका दर्द। But if any man ever lent me a dollar, अगर कोई इंसान है जिसने मुझे एक डॉलर उधार दिया है, वो भी बरमूडा जाने के टाइम पे टैक्सी का भाड़ा, तो वो पहले आ जाओ, मैं उसको ही पहले दे दूंगा पैसा। सोचो उसका दर्द पूरा छलक रहा है इस बात से, पता चल रहा है। वो भले टॉड को बोल नहीं पा रहा है, भले ये बोल रहा है कि हमारा दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, हम ठीक हैं अभी, लेकिन उसको अंदर से दर्द है कि उसका एक डॉलर गया। More than that I want to start a general movement. इससे ज़्यादा मैं एक जनरल मूवमेंट स्टार्ट करना चाहता हूँ, ठीक है, कैंपेन टाइप का। अब बैक टू ऑनेस्टी मूवमेंट, एक बैक टू ऑनेस्टी मूवमेंट नाम का एक स्टार्ट करना चाहता हूँ। For paying all these odd dollars that are borrowed in moments of expansion. ये एक ऐसा मूवमेंट होगा जिसमें और डॉलर, जितने भी डॉलर्स बोरो किए गए होंगे उसको वापस ही करने के लिए, मतलब सबका उधारी चुकता करने के लिए मैं एक मूवमेंट चलाना चाहता हूँ। इतना ये मतलब अंदर से व्यथित है, इतना इसको दर्द है अंदर से कि एक मूवमेंट चलाने का भी बात कर रहा है और उस मूवमेंट का नाम ये रख रहा है क्या, बैक टू ऑनेस्टी, है ना, ईमानदारी। Let us remember that the greatest nations were built upon the rock basis of absolute honesty. तो हम लोगों को यह याद रखना चाहिए कि बड़े-बड़े जो महान नेशन है, महान देश है, बड़े देश है, उसका जो नींव होता है, उसका जो बेस होता है, वो किस पे बेस्ड होता है, पत्थर के समान अडिग जो एब्सोल्यूट ऑनेस्टी होता है, ईमानदारी होता है, उसके ऊपर ही बड़े-बड़े देश का नींव, बड़े-बड़े देश का बेस जो है वो बना हुआ रहता है। तो ये बार-बार ये कहना चाह रहा है कि सब कोई ऑनेस्ट रहो, मतलब मेरा पैसा वापस कर दो भाई, ऑनेस्ट, ऑनेस्ट बन के मेरा पैसा वापस कर दो कैसे भी करके, ठीक है। बहुत ये अंदर से दुखी है। लास्ट में बोलता है कंक्लूजन में, in conclusion may I say that I do particularly ask that no reader of this book will be careless enough to leave this copy around where it might be seen by Major Todd of the University Club of Montreal. अब लास्ट में देखो एक बात बोल दिया, कंक्लूजन में मैं बोलना <laughs> चाहता हूँ कि इस नोट को, इस बुक को, इस स्टोरी को जो लोग भी पढ़ रहे हैं अभी, आप लोग जो लोग भी बच्चे लोग पढ़ रहे हैं, इंसान पढ़ रहे हैं, तो प्लीज़ इस कॉपी का कोई कॉपी, इस, इस, इस नोट का, इस स्टोरी का कोई कॉपी ऐसे जगह में मत छोड़ देना, ठीक है, जिससे कि जिसके ऊपर मेजर टॉड जो है, मेरा दोस्त मेजर टॉड जो है, जो यूनिवर्सिटी क्लब ऑफ मॉन्ट्रियल में है, उसका नज़र पड़ जाए। मतलब कहने का मतलब है कि राइटर नहीं चाहता, स्टीफन लीलॉक जो राइटर है वो नहीं चाहता है कि <clears throat> कैसे भी करके अभी स्टोरी में जो इसने सारे बातें बता दी कि वो ब-, वहाँ जाने के लिए टॉड ने मु-, बरमूडा जाने के टाइम पे टॉड ने मुझसे उधार लिया, टॉड के बारे में सब कुछ लिख दिया इस स्टोरी में। अब ये सबको बोल भी रहा है कि इतना केयरलेस तो कोई रीडर नहीं होगा इस स्टोरी का, जो रीडर अभी जो स्टोरी आप लोग पढ़ रहे हैं, आप लोग इतना भी केयरलेस नहीं होंगे कि जा करके मेजर टॉड को बता दे, ठीक है। तो मेजर टॉड को पता नहीं चलना चाहिए कि मैंने ये सब स्टोरी में लिख दिया है, स्टीफन लीलॉक ऐसा कह रहे हैं। मतलब उसको ये भी डर है कि मतलब टॉड को नहीं पता चले, मतलब टॉड को कहीं बुरा लग जाएगा, क्या पता।
वो पैसा का पैसा वापस मांगने से उसको बुरा भी लग सकता है। तो इस डर से वो ये भी लिख दिया कि मेजर टोड को पता नहीं चलना चाहिए। आप लोगों को स्टोरी में मैंने लिख दिया, बता दिया, लेकिन आप लोग पढ़े हैं ठीक है, अपने तक ही रखिए, उसको मत बताइए, कहने का मतलब ये है। तो ये स्टोरी यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए कमेंट करके, और क्वेश्चन आंसर भी आपको मिलता ही है इस पर रेगुलरली। मैं कोशिश करूँगा समरी भी प्रोवाइड करने का इस स्टोरी का, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल पाए इस एग्ज़ाम के टाइम पे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिए सब्सक्राइब, और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।